हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Renuka creation में। आप देख रही हैं हिबिस्कस के फ्लावर, अड़हुल के फूल। इसे मैंने Nylon से बनाया है, जो बनाने में बहुत ही इजी है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें। और मेरे चैनल पे न्यू है तो please subscribe my channel, like my video and अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करें। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और अंत में कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसे बनाने का तरीका। Hibiscus flower बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है Nylon, yellow, red और green कलर के, green glue tape, PIPS लिए हैं हमने दो कलर के, yellow और रेड कॉटन, और यहाँ मैंने Golden Wire लिया है। सेम इसी तरह से Silver Wire आपको लेना है, फाइव फाइव पीसेस Wire जिसमें हम फुल अटैच करेंगे, स्केल, PLYER एंड SCISSORS। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, Wire की कटिंग करनी है जिसमें हमें फ्लावर बांधना है। अब देखिए यहाँ पे हम हमें सेवन इंच, सेवन इंच के Wire, Golden Wire जो है वो कट करनी है। ये फाइव पीस हमें कट करना है। अब देखिए यहाँ पे फाइव पीसेस हमने कट कर लिए हैं, ये सेवन इंच के हैं। अब हमें नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना है, ऐसे नॉर्मल पेन की रिफिल लेनी है हमें और रिफिल के ऊपर इस तरह से हमें इसे फोल्ड करना है। थोड़ा सा हमने देखिए यहाँ पे छोड़ा है इतना सा, उसके बाद हमें क्या करना है, इस तरह से फोल्ड करना है। देखिए मैंने इसे फोल्ड कर दिया है। ठीक इसी तरह से आप इसे फोल्ड करें। फोल्ड करने के बाद हमने रिफिल को बाहर निकाल लिया। बाहर निकालने के बाद आप इसे थोड़ा सा लंबा करें। इसे हमने थोड़ा सा खींच के लंबा किया है और देखिए इधर से ठीक इस तरह से घुमाएं और ये सर्कल पीसेस बनाकर हमें इस दोनों को आपस में इस तरह से फोल्ड कर देना है। सेम इसी तरह से हमें फाइव पीसेस बनाने हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने फाइव पीसेस बना लिए हैं, बिल्कुल सर्कल हो गया है ये। अब इसमें हमें क्या करना है, नेक्स्ट Wire लेनी है हमें Golden Wire और इस तरह से मेजरमेंट करने हैं, इसे थोड़े से ऊपर और इसे थोड़े से नीचे, इतना करके हमें इसे कट करना है। इस तरह से Wire हमें फाइव पीसेस कट कर लेने हैं। ठीक है, कट करने के बाद हमें इस तरह से इसके सेंटर में, सेंटर में हमें थ्री टाइम इसे फोल्ड कर देना है। ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होते हैं, ये सॉफ्ट हैं ये Wire, इसलिए इसे, इसे आप हाथ से भी फोल्ड कर सकती हैं। इस तरह से इसे ऊपर की ओर थोड़ा कर्व करके हमें यहाँ पे इसे ऐसे फोल्ड कर देना है। तो आप देख सकती हैं ये Wire उतना हार्ड नहीं है। मैं इसे अपने फिंगर से ही इसमें हमने अटैच कर दिया है। ये आप अटैच कर सकती हैं नॉर्मली। तो सेम इसी तरह से हमें फाइव पीसेस रेडी कर लेने हैं। तो फाइव पीस मैं यहाँ पे गोल्डन के करूँगी और फाइव पीसेस सिल्वर के। क्योंकि मैं यहाँ रेड और yellow दो फ्लावर बना रही हूँ तो आप इस तरह से रेडी कर लें। अब देखिए यहाँ पे फाइव पीसेस मैंने सिल्वर के रेडी किए हैं। ठीक इसी तरह से आपको फ्लावर के लीफ रेडी करने हैं और यहाँ पे हमने गोल्डन के रेडी किए हैं। तो गोल्डन वाले में मैं रेड रेड Nylon लगाऊँगी और सिल्वर वाले में yellow. तो मैं आपको एक कप लगा के दिखाती हूँ। फर्स्ट हमें Nylon सॉक्स को इस तरह से रखना है और वन पीस हमें ये उठाना है, पीसेस हमें जो हमने रेडी किए हैं और इसके ऊपर इस तरह से हमें इसे कवर अप करना है। ये पूरा कवर अप हो गया है। आगे और पीछे देखिए दोनों साइड हमने देख लिया। अब इसे यहाँ टाइटली पकड़ें और thread से हमें इसे, thread हमने यहाँ पे डबल कर लिए। अब इस तरह से इसे यहाँ पे हमें टाइटली बांध देना है और दो नॉट हमें यहाँ पे लगाने हैं, वन एंड टू। अब एक्स्ट्रा thread आप कट कर दें ठीक इसी तरह से, और एक्स्ट्रा क्लॉथ जो है यहाँ पे इसे भी हमें कट करना है। तो देखिए इस तरह से पीसेस जो है हमें फाइव गोल्डन के और फाइव जो है इसमें yellow के बनाने हैं। तो मैं आपको अब सारे पत्ते जो है वो बनाकर दिखाती हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमने अड़हुल फूल के पत्ते रेडी कर लिए हैं, फाइव रेड और फाइव yellow. अब हमें स्टार्टिंग जो है वो कली से बनाना है। तो अड़हुल फूल की कली के लिए हमने जो यहाँ पे Wire कट किए हैं, Golden Wire, ये फाइव पीसेस हमने फोर इंच फोर इंच के कट किए हैं और ये इसके लीफ के लिए ये हमने three inch five pieces cut किए हैं। ठीक है, ये फोर इंच, ये थ्री इंच। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, पेंट की रिफिल लेनी है और इस तरह जो हम फोल्ड करते थे पहले स्टार्टिंग में ऐसे पत्तों के लिए, इसे हमें इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसे निकालें और इसे इस तरह से थोड़ा फैला लें। फैलाने के बाद इसे हमें ठीक इसी तरह से आपस में फोल्ड कर देना है। तो ऐसा जो है हमें फाइव पीस रेडी करने हैं और इसमें हमने बीच में ये Wire लगाए थे, देखिए ये वाली, और पत्ती में जो है ये Wire हम नहीं लगाएंगे। तो सेम ऐसा ही हमें फाइव पीस रेडी करने हैं और इसके लीफ करने हैं। उसके बाद हम ये रेडी करने के बाद ठीक इसी तरह से हमें इसके ऊपर Nylon लगाना है।
देखिए इसे इस तरह से हमें रेडी करना है। ये पत्ते बन जाएंगे कली के और ये जो है ये फूल के हैं। तो इसी तरह से आपको पीसेस बनाने हैं और इसके ऊपर हमें ठीक इसी तरह से इसे फोल्ड करना है Nylon को। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, इसके पत्ते बनाने हैं वो भी बड़े वाले। देखिए इस तरह से हमने Golden Wire को फोल्ड कर लिया है, ठीक इसी तरह से आपको फोल्ड करना है और इसके ऊपर green वाले शॉक्स जो है हमें इस तरह से करके हमें ऐसा बांधना है। तो बन के ये कुछ इस शेप में रेडी हो जाएंगे। तो ये ऐसे पत्ते आपको फोर पीसेस या फाइव पीसेस रेडी कर लेने हैं। ये इसके पत्ते रेडी हो जाएंगे। अब हमें क्या करना है, इस टाइप के कली बनानी है। तो कली बनाने के लिए आप एक छोटी Wire ले लें। मैंने इतना छोटा एक Wire कट कर लिया है। इसे इस तरह से स्टार्टिंग में फोल्ड करना है हमें। फोल्ड करने के बाद ये green वाले जो पीसेस कटे कटे बच जाते हैं छोटे छोटे, आप इसे इस तरह से यहाँ पे फोल्ड कर लें और ऊपरी सिरा जो है वो बिल्कुल ऐसे बड़ा जो हो वो इस तरह से चिकना रखें और लास्ट में हमें यहाँ पे इसे बांध देना है। तो ये बनकर इस तरह से कली बन जाएंगे। नेक्स्ट अब हमें इस Wire में जिसमें हमें सारे फूल बनाकर अटैच करना है उस Wire को हमें रेडी रखना है। इसे इस तरह से हमें फोल्ड करना है स्टार्टिंग में, ठीक है। अब इसमें हम ये छोटे वाले जो पहले कली है इसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। हमें Wire लेनी है और फोर पीस मैंने यहाँ पे yellow वाले PIPS लिए हैं। इसे आप इस तरह से फोल्ड कर लें और यहाँ पे ऐसे हमें इसे लगाना है। फिर इसके बाद ये छोटे छोटे पीसेस जो हैं red कलर के, इसे हमें लेने हैं और इसके ऊपर इस तरह से हमें यहाँ पे लगाना है। इसके बाद फिर thread से हमें इसे बिल्कुल टाइटली यहाँ बांधना है। अब देखिए यहाँ पे हमने इसे बांध दिया है। इसके बाद हमें वन बाय वन करके ये वाले जो पीसेस हैं, जहाँ पे ये हमने thread से यहाँ बांधा है, यहाँ इस तरह से रखना है। इसे टाइटली टू टाइम्स हमें इसे फोल्ड करना है और टू टाइम्स हमें यहाँ पे नॉट लगानी है। फिर अगेन दूसरे पीसेस को इस तरह करके हमें फाइव पीसेस यहाँ पे अटैच करनी है। अब देखिए यहाँ पे मैंने फाइव पीसेस बिल्कुल अटैच कर लिए, ये बिल्कुल कली जैसा लग रहा है। अब ये फाइव पीसेस जो इसके पत्ते हैं, अब हमें ये यहाँ इसके नीचे थोड़े से अटैच करने हैं इस तरह से। टू थ्री टाइम्स हमें फोल्ड करना है और फिर नॉट लगाने हैं। तो ये फाइव पीसेस जो पत्ते हैं ये सारे इस तरह से वन बाय वन इसके नीचे हमें पूरा फोल्ड करना है यहाँ से।
अब देखिए यहाँ पे मैंने लीफ अटैच कर दिया है। इस तरह से आपको लीफ अटैच करना है। इसके बाद हमें इसके ऊपर ग्रीन टेप लगाने हैं ताकि ये जो थ्रेड है वो बिल्कुल ना दिखे। इसे देखिए पूरा कवर अप हमें करना है। इस तरह से घुमा के पूरा कवर अप आप कर दें। बस यहाँ तक हमें करना है, फिर इसे कट करना है और यहाँ पे हमें एक लीफ लगानी है और हमें फ्लावर लगाना है। तो अब मैं आपको फ्लावर बनाने बताती हूँ। देखिए यहाँ पे कली को बांधने के बाद हमने यहाँ पे कली को अटैच किया है। कली बांधने के बाद हम यहाँ पे थोड़ी दूर में लीफ अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इसे लगाने के बाद ग्रीन टेप लगाना है इसके ऊपर, ताकि जो थ्रेड है वो बाहर से ना दिखे। इस तरह से हमें इसे ज्वाइंट कर देना है बिल्कुल। अब हमें यहाँ पे लीफ अटैच करना है। तो सबसे पहले लीफ को हम Wire से, थ्रेड से बांधेंगे, उसके बाद हम ग्रीन टेप फोल्ड करेंगे। अब देखिए ये रेडी हो चुका है कली बिल्कुल। अब हमें यहाँ पे नेक्स्ट फ्लावर लगानी है। तो फ्लावर लगाने के लिए मैं अब फ्लावर बनाऊंगी। तो फ्लावर बनाने के लिए हमने यहाँ पे देखिए छोटे से Wire लिए हैं। Wire में ये फोर पीस हमें PIPS इस तरह से स्टार्टिंग में हमें फोर पीस लेना है और इसे इस ये जो हमने हुक बनाया था इसमें हमें इस तरह से घुसा देना है। ये ऐसे हमें पकड़ना है। उसके बाद थ्रेड से इसे हमें बांध देना है। इसके बाद हम इसके ऊपर red वाला बना रहे हैं, तो red वाले जो थोड़े से क्लॉथ हैं वो हमें यहाँ पे अटैच करने हैं। इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे red वाले क्लॉथ अटैच कर दिए। फिर अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर अगेन हमें थ्रेड से बांधना है ताकि ये जो क्लॉथ है वो इधर उधर ना हो। फिर अगेन हमें थ्री पीस यहाँ PIPS लेनी है। हिबिस्कस के जो फ्लावर के ऊपरी सिरा होता है उसमें बहुत सारे इस तरह के छोटे छोटे बिट्स टाइप होते हैं। तो देखिए ये ऊपर नीचे करके हमें इस तरह से इसे बांधना है। अब हम इस साइड इसके दूसरे सिरे पे हमें इसे लगाना है। तो इस तरह से हमें वन टू थ्री स्टेप यहाँ बनाने हैं। अब देखिए ये इस तरह से आपको यहाँ बनाना है इस तरह से। इसके बाद हम इसकी सारी पत्ती को जो है अटैच करेंगे, ठीक ऐसे जैसे हमने यहाँ पे पांचों अटैच किया था। थ्रेड को हमने डबल कर लिया है।
वन बाय वन हमें इस तरह से, इसमें हमें ध्यान देना होगा कि ये जो उठा हुआ पोर्शन है, बीच में जो Wire लगा है, ये ऊपर की ओर होनी चाहिए। और इस तरह से हमें पांचों पीस जो है, वो आपस में यहाँ पे हमें अटैच करना है। तो अब मैं आपको फाइव पीसेस यहाँ अटैच करके दिखाती हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने फाइव पीसेस को अटैच कर दिया है और आप अब इसमें नॉट लगाएं अच्छे से और इसके बैक के पोर्शन को इस तरह से हमें अच्छे से फोल्ड करना है और एक्स्ट्रा thread अब कट करना है और इसके बाद इसके ऊपर हमें green tape फिल करना है पूरा। और green tape आप कट कर दें। कट करने के बाद इसे इस तरह से हमें एडजस्ट करना है। अब ये एडजस्ट हो गए और देखिए ये फ्लावर बन गए। तो ठीक ऐसे हमें चार फ्लावर बनाने हैं। अब देखिए यहाँ फ्लावर को मैं इस डंडी से अटैच करूंगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने लीफ लगा दिया है। पहले किसी भी चीज़ को अटैच करने से पहले हमें यहाँ पे thread से पहले इसे टाइटली बांधना है, फिर उसके बाद हमें green tape लगानी है। तो देखिए इस तरह से हमें इसे बिल्कुल टाइटली बांध देना है और नॉट लगानी है। तो इसी तरह से हमें ये दो और जो हमने यहाँ पे फूल बना के रखा है उसे भी अटैच करना है और उसके बाद हमें green tape लगानी है। ठीक इस तरह से ही हमें ये दोनों फ्लावर को यहाँ अटैच करना है, फिर अगेन हमें green tape लगानी है। अब देखिए इसके ऊपर हम green tape लगा रहे हैं। तो ठीक आपको इसी तरह से ये दोनों फ्लावर भी इसमें अटैच करना है। तो मैं आपको अब अटैच करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे अब ये बनकर बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ मैंने red और yellow के बंच बनाए हैं। तो फ्रेंड्स इसे आप ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं, बहुत ही इजी है और बहुत खूबसूरत लगेगा आप जब इसे डेकोरेट करेंगे अपने रूम में। तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please subscribe my channel, like my video and comment करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।